दोस्तो स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल में मैं हूँ आकासमीना और दोस्तो यहाँ पर खास टेक्निउज की बात करते हैं तो रियल्मी नारजो 30 प्रो 5G स्मार्टफॉन को आज रियल्मी ने भारत में लॉंच कर दिया है और रियल्मी नारजो 30 प्रो 5G स्मार् दूस्तो इसके बाद में यहाँ पर 5G connectivity मिल रही है जो कि इस फोन को बहुत ज्यादा खास बना देती है इसके बाद में अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो 120 हर्ट रिप्रेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है इसके बाद में और बात करते हैं इसे के फीचर्स की तो यह के साथ यहाँ पर टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा तो बिल्गुल मजासा ही आ जाएगा दोस्तो बही पर जानते हैं रियल में नर्जुद 30 प्रो 5G स्मार्टफोन के कुछ इस पेसिफिकेसंस तो यहाँ पर 6.5 इंच की फूल HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती है वही पर अगर इसके एस्पेक्ट रेशियो की बात करते हैं तो 20.9 का एस्पेक्ट रेशियो मिल जाता है यहाँ पर दोस्तो फोटोग्राफी के लिए यह तीन अलग-अलग केमरा दिये हुए है जिसका प्राइमरी केमरा 48 मेगापिक्सल का है जिसमें अगर अपरचार की ब और बाइट सेल्फ मिल जाती है जो कि बिल्कूल सांदार सी आने बाली है यहाँ पर बात करते हैं इस फोन में 108 जीवी का इस्टोरेज दिया है कनेक्टिविटी में इसमें वाइफाई ब्लूटूथ 5G 4G LTE और बहुत सारे GPS और USB टाइप सी पोर्ट और बहुत सारे अलग- तो यहां मेगनोमीटर, एक्सिलोमीटर, एवी एंटर, लाइट और प्रोक्सिमीटी सिंसर इसके बाद में कमपास आधी सम्मिलित है दोस्तों भाईपर फिंगरप्रिंट सिंसर की बात करते हैं तो इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सिंसर भी मुझूद है तो इसमें नारजो 30 Pro 5G स्मार्टफोन में आपको 5000 इमेज की बेटरी मिल जाएगी यहां पर अगर इसके बेस बेरेंट की बात करते हैं तो यहां पर अगर तो उस तो प्राइस की बात करते हैं तो 6GB रेंट और 64GB रोम बोले तो 64GB इस्टोरेज वाले फोन की कीमत भारत में है कीमत है बीस हजार रूपए तो यह दोनों अलग-अलग स्मार्टफोन की कीमत है और इसके बाद में 64GB रोम बाला जो 16909 रूपए इसकी कीमत है लेकिन 5G में इंडिया का सबसे सस्ता स्मार्टफोन रियल मी नारजो 30 प्रो का 6GB रेम और 64GB इस्टोरेज वाला वेरियंट द राजक्षन करते हो पेमेंट में तो यहाँ पर आपको 1000 रूपए तक का डिस्काउंट भी मिल सकता है तो इसे में देर किसे बात की जल्द स्मार्टफोन को पर्चेस कीजिए अगर आपको स्मार्टफोन पस्टाथा तो प्लिस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए सभी दोस्तों किसमाना तो चेले को सब्सक्राइब करें बद भूलना